दोस्तों मैं शानवर, इस वीडियो में मैं बताऊंगा copyright claim kya hota hai और copyright strike kya hota hai, ये दोनों में क्या डिफरेंस है। छोटे यूट्यूबर को अक्सर ये चीज़ समझ में नहीं आता है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर पसंद आएगा चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और वीडियो को लाइक शेयर भी कर देना। तो पहले बात करते हैं copyright claim की। Copyright मतलब कॉपी, किसी का कॉपी करना, किसी का कोई चीज़ को चुराना और उसको अपना वीडियो में डालना। सिंपल तरीके से बता रहा हूँ। मेरा फ़ोटो अगर आप में से कोई यूज़ कर रहे हैं थंबनेल में या फिर अपना वीडियो में, या फिर कोई म्यूजिक आप यूज़ कर रहे हैं किसी का जिसका ओरिजिनल ओनर कोई और है और आप उसका म्यूजिक यूज़ कर लिए, बहुत सारा वेबसाइट में आपको मिलेगा कि ये copyrightfreemusic है, आप उसको अपना वीडियो में लगा देते हो, बाद में copyright claim आ जाता है। फिर टेंशन में आ जाते हैं आप लोग कि ये आखिर आया क्यों, इससे क्या दिक्कत होगा। तो देखिए, copyright claim से कुछ दिक्कत होता नहीं है, चैनल पे उससे कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। Copyright claim से सिर्फ ये दिक्कत है, अगर आपका चैनल मोनेटाइज है या फिर बाद में जब मोनेटाइज हो जाएगा तो वो वीडियो में जितना भी अर्निंग होगा, एड्स दिखा करके जो पैसे मिलते हैं, डॉलर मिलते हैं, वो डॉलर आपको नहीं मिलेगा बल्कि उस ओनर को मिलेगा जिसका कंटेंट आपने यूज़ किया और जिसने copyright claim किया। क्लेम करने का मतलब क्या है? क्लेम करना मतलब कि आप हक जताना, यही होता है ना। जब हमारा गाड़ी का इंश्योरेंस रहता है, गाड़ी कभी एक्सीडेंट हो जाता है, डैमेज हो जाता है, तो हम लोग इंश्योरेंस क्लेम करते हैं। तो सेम उसी तरह से वो ओनर लोग यूट्यूब को रिपोर्ट करके क्लेम करते हैं कि यूट्यूब देखो ये मेरा कंटेंट यूज़ किया, ये मेरा है। फिर यूट्यूब वाले आपको नोटिफिकेशन दे देते हैं कि देखो आपका वीडियो के ऊपर copyright claim आ गया। तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपका अर्निंग उस बंदे को मिलेगा, ठीक है। अब सेकंड बात करते हैं copyright strike की। देखिए, copyright strike मतलब एक झटका, स्ट्राइक मतलब क्या होता है, झटका होता है ना, तो आपको झटका दिया जाता है यूट्यूब से। ये बहुत डेंजर है। ये तीन बार अगर आया तो आपका चैनल गायब हो जाएगा, यूट्यूब अपना यूट्यूब से ही आपका चैनल को हटा देगा, लाइफ टाइम के लिए आप बैन हो जाओगे, यूट्यूब में काम नहीं कर पाओगे। तो copyright strike कभी भी अपना वीडियो में चैनल पे आने मत देना। ये आता कब है इसको समझिए, यूट्यूब का गाइडलाइन है। यूट्यूब का गाइडलाइन क्या है कि आप किसी और का कॉपी किया हुआ कंटेंट अपना चैनल पे अपलोड नहीं कर सकते। कुछ लोग क्या सोचते हैं कि मैं वीडियो खुद से नहीं बनाऊंगा, मेहनत नहीं करूंगा, जो वीडियो है उसी को डाउनलोड करके उसको अपलोड कर देते हैं। स्टार्टिंग में तो मैं भी ऐसा करता था जब मुझे पता नहीं था। कई मेरा दोस्त भी करते हैं, कहीं से भी एक गाना डाउनलोड कर लिया उसको अपना चैनल में डाल देता है। तो भाई वो गाना आप नहीं डाल सकते, उसका ओनर कोई और है या आप कॉपी कर रहे हो।
अगर आप ऐसा करोगे तो copyright strike आ जाएगा। एक दो बार आपको वार्निंग मिलेगा, नहीं समझे तो आपको स्ट्राइक दे देगा यूट्यूब, फिर आपको वो वीडियो को हटाना पड़ेगा। एक और एग्जांपल देता हूँ, जैसे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ये वीडियो को कोई डाउनलोड कर लेगा मेरा, डाउनलोड करने के बाद वो अपना चैनल में डाल देगा। वो सोच रहा होगा कि शानवर को क्या मालूम है कि उसका वीडियो मैंने डाउनलोड कर लिया। तो देखिए मुझे पता चल जाएगा, आप अगर मेरा वीडियो डाउनलोड करोगे ना तो मैं समझ जाऊंगा, तो मैं copyright claim उस समय दे सकता हूँ। यूट्यूब समझ जाएगा कि भाई ये वीडियो तो शानवर का है, तुम यूज़ कर रहे हो, फिर आपको स्ट्राइक मिल जाता है। ये स्ट्राइक अगर मिला तो स्ट्राइक पीरियड में आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होता है, उसका एक टाइम पीरियड रहता है, जितना दिन का रहेगा उतना दिन तक आप चैनल को मोनेटाइज नहीं कर सकते। अगर आपका स्टार्टिंग में सब कुछ सारा क्राइटेरिया मेट है, वॉच टाइम, सब्सक्राइबर, तो भी आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। मेरा ये चैनल में खुद ये प्रॉब्लम आया था, तो इसलिए कभी भी किसी का कंटेंट कॉपी मत करो, ईमानदारी से मेहनत करो, लगे रहो, रोज़ वीडियो बनाओ, एक न एक दिन ज़रूर वीडियो वायरल होगा, आप भी बड़े यूट्यूबर बनोगे, सक्सेस हो जाओगे। उम्मीद करूंगा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलते रहेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।